हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो पार्ट 2 होता है, साइंस 2 सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर 6 की जो हमने शुरुआत की थी ऑलरेडी, जो हम कंटिन्यूसली पढ़ रहे थे, जिसका नाम है animal Classification. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 5 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों, आपको याद होगा कि कब से हम लोग ये चैप्टर को पढ़ रहे हैं और बीच में हमने सोशल स्टडीज के वीडियोस काफी ज्यादा डाल दिए थे, तो इसलिए कुछ दिनों का गैप हो गया था। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, हम साइंस के वीडियो ऐसे ही कंटिन्यूसली वीडियो डालते रहेंगे, क्योंकि बाकी जो सब्जेक्ट्स है उसका पूरा का पूरा हमने कंप्लीट करके रखा है। साइंस का भी ऑलमोस्ट आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है, लेकिन गिने चुने एक या दो चैप्टर रह गए हैं आपके सिलेबस के, उसको भी हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। तो उसमें से एक चैप्टर ये भी था जिसके कुछ 3 से 4 लेक्चर्स और बाकी है, इसको हम लोग कंप्लीट कर देंगे आने वाले 3-4 दिन के अंदर, 3-4 लेक्चर के अंदर आपका ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो बस आप बने रहो और प्लेलिस्ट को कंटिन्यूसली चेक करते रहना, क्योंकि पूरा का पूरा science 1, science 2, maths 1, maths 2, पूरा इंग्लिश ग्रामर का, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस सबके वीडियोस लगातार हमने डाले हुए हैं। तो बहुत सारे वीडियोस प्रेजेंट है पहले से प्लेलिस्ट में, तो प्लीज जाइए देखिए और जरूर से सपोर्ट करना और प्यार देना और वो वीडियो को शेयर जरूर करना, ठीक है। और साथ ही में अगर और सपोर्ट करना चाहते हो तो जे आर टॉक्स, जिसमें हम करियर गाइडेंस के वीडियोस डालते हैं, एक और चैनल है हमारा, और एक और चैनल हमने क्रिएट किया है जिसका नाम है जे आर व्लॉग्स, जिसमें हम व्लॉगिंग के कुछ वीडियोस डालते हैं। अभी अभी शुरुआत की, तो आप अगर सपोर्ट करना चाहोगे तो जरूर से कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बहुत ही बेहतरीन लेक्चर है आज का। तो आपको याद होगा कि देखो हमने इस पर्टिकुलर चैप्टर में जस्ट इसके पहले के लेक्चर में, लेक्चर नंबर 4 में मैंने आपको एक चीज बताया था कि जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं उसमें 10 टाइप के फाइलम्स होते हैं, यानी 10 टाइप के कैटेगरीज होते हैं, जिसमें सबसे पहला फाइलम पोरीफेरा जो हमने डिस्कस किया था, ठीक है ना। तो फाइलम हो गया, पोरीफेरा हो गया, उसके बाद हमने फाइलम क्निडारिया जिसको हम लोग बोलते हैं, सिलेंट्रेटा जिसको बोलते हैं, वो हमने कवर किया। और आज वापस से 3 और फाइलम हम लोग पढ़ने वाले हैं एटलीस्ट, जिसका नाम है फाइलम प्लेटी हेलमिन्थिस, फिर हम लोग पढ़ेंगे फाइलम एस्केलमिन्थिस, फिर हम लोग फाइलम एनालिडा के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये 3 फाइलम आज के इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो हर एक के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताऊंगा, कौन से कौन से टाइप के एनिमल क्या होते हैं इसके अंदर, सब चीज बताऊंगा। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, एंड तक जरूर से देख लेना, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला, यानी कि हमारे लिए पहला है आज के वीडियो का, लेकिन एक्चुअल में ये थर्ड फाइलम है, तीसरा फाइलम है, जिसका नाम है फाइलम प्लेटी हेलमिन्थिस। क्या नाम है? फाइलम, फाइलम प्लेटी हेलमिन्थिस। अब देखो बहुत खतरनाक नाम है ये हेलमिन्थिस, ठीक है, लेकिन इसको आपको लर्न करना है, मेंथिस। अब ये फाइलम प्लेटी हेलमिन्थिस एग्जैक्टली होता क्या है, नाम से कुछ फर्क नहीं पड़ता, नाम आपको बस याद के तौर पे रखना है, लेकिन इसका कंसेप्ट समझना है कि यानी प्लेटी हेलमिन्थिस जब भी आपको ये फाइलम सुनाई देगा तो आपको क्या याद आना चाहिए। तो पहली बात तो ये कि फाइलम प्लेटी हेलमिन्थिस ये ऐसे टाइप के एनिमल्स है जो नॉन कॉर्डेट्स कैटेगरी के आते हैं। कौन से कैटेगरी में आते हैं ये? नॉन कॉर्डेटा। क्योंकि देखो आपको मैंने स्टार्टिंग में ही एक्सप्लेन किया हुआ है चैप्टर्स के दौरान, लेक्चर्स के दौरान, इस चैप्टर के अंदर स्टार्टिंग में बताया था कि generally there are two main types of categories in animal, that is Chordata and non Chordata. तो कॉर्डेटा अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है क्योंकि चैप्टर बहुत बड़ा है, लगभग 10 लेक्चर लग जाएंगे मुझे तो ऐसा लगता है अगर देखा जाए, क्योंकि हम हर चीज आपको डिटेल में बारीकी से छोटे छोटे वीडियोस के फॉर्म में एक्सप्लेन करते हैं ताकि आपको छोटे समय में कम ज्यादा कम टाइम में ज्यादा नॉलेज दे दे और आपको बोर भी ना हो, ठीक है ना। कभी-कभी ज्यादा पढ़ने से बोर भी हो जाता है, तो थोड़ा-थोड़ा पढ़ो लेकिन रेगुलर पढ़ो, रोज, अ, चार पांच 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 वीडियोस देखो तो आपको कैसा बोर भी नहीं होगा और आराम से आप एक पर्टिकुलर टॉपिक को, चैप्टर को कंप्लीट भी कर पाओगे, ठीक है ना, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के, तो वो भी ध्यान में रखा करो। हाँ, तो हम बात करते हैं किसकी, फ्ला-, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस की। तो ये किस में आते हैं, नॉन कॉर्डेट्स कैटेगरी में आते हैं। और इसके पहले के जो फाइलम पढ़ा, फाइलम पोरीफेरा और फाइलम, अ, क्निडारिया, अ, जिसको हम लोग बोलते हैं सिलेंट्रेटा भी बोलते हैं, तो ये दोनों थे, वो भी नॉन कॉर्डेट्स फैमिली से ही बिलोंग करते थे और ये भी नॉन कॉर्डेट्स का है। और आने वाले हम लोग और पांच छह जो पढ़ेंगे अभी, वो भी नॉन कॉर्डेट्स ही रहने वाले हैं। फिर आपको अगले लेक्चर से, शायद अगले के अगले लेक्चर से आपको कोडेटा स्टार्ट हो जाएगा। कोडेटा में आपके मछली के बारे में, रेप्टाइल्स के बारे में, ह्यूमन बींग्स के बारे में, ये सब चीज को पढ़ाया जाएगा। तो ध्यान से देखना, चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा। जितना जितना लेक्चर्स आगे बढ़ेंगे सब मजेदार होंगे, तो कंटिन्यूसली आप देखते रहना। चलो इसके बारे में बात कर लेंगे बाद में, लेकिन पहले इसके बारे में पढ़ते हैं। फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस क्या है, नॉन कॉर्डेटा कैटेगरी से बिलोंग करता है। और एक और इसकी खास बात यह है दोस्तों कि ये जो टाइप के एनिमल्स होते हैं, इनकी जो बॉडी होती है ना, वो काफी ज्यादा स्लेंडर होती है। स्लेंडर मतलब क्या होती है, चपटी होती है। स्लेंडर का मतलब क्या होता है, चपटा। अभी मैं हिंदी में लिख रहा हूं इसको चपटा, क्योंकि आपको याद रहना चाहिए, चपटा होता है, ठीक है ना। मेरी हिंदी थोड़ी वीक है लेकिन फिर भी मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूं, चपटा होता है, ठीक है। और कहने का मतलब ये है चपटा होता है, फ्लैट होता है। फ्लैट मतलब बोलते हैं ना थोड़ा चपटा, लंबा चौड़ा चपटा। और साथ ही में इसीलिए इसका जो शेप होता है ना, एक पत्ती जैसा दिखता है। लीफ कैसा होता है, लीफ प्लांट के जो लीव्स होते हैं पतले पतले पत्ते जैसे होते हैं ना, वैसे इसका शेप होता है। और इसीलिए ये टाइप के जो एनिमल्स होते हैं इसको फ्लैट वर्म के नाम से जाना जाता है। फ्लैट वर्म्स, आपने नाम तो सुना ही होगा। फ्लैट वर्म्स जो है इसका नाम तो सुना ही होगा, यानी कि चपटे वाले कीड़े, एकदम पतले टेप जैसे दिखते हैं, इसके लिए इसको फ्लैट वर्म्स कहते हैं। और साथ ही में इनकी एक और खासियत यह है कि ये जितने भी एनिमल्स होते हैं, यानी ये टाइप के जितने भी एनिमल्स होते हैं वो मेनली क्या होते हैं, एंडोपैरासाइट्स होते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है, एंडोपैरासाइट्स का मतलब ये होता है कि ये किसी और शरीर के अंदर रहते हैं। जैसे कि आपको पता होगा, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि हमारे पेट के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर भी बहुत सारे वॉर्म्स प्रेजेंट होते हैं। कीड़े बोलते हैं ना, हमारे पेट के अंदर कीड़े हो गए, हम कीड़े मारने की दवाई खाते हैं, यानी कि जो टैबलेट्स हमको मिलता है साल में एक बार खाना चाहिए वैसा वाला। तो यही टाइप के होते हैं एनिमल्स फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस के, जो फ्लैट वर्म्स होते हैं, जो हमारे और खासकर दूसरे एनिमल्स के भी इंटेस्टाइन में और स्टमक में प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इसका नाम एंडोपैरासाइट्स होता है। क्योंकि एंडोपैरासाइट्स का मतलब ये होता है कि ये एक ऐसे टाइप के पैरासाइट्स है जो दूसरे चीज को खाते हैं लेकिन वो अंदर से खाते हैं, इसीलिए इसका नाम एंडोपैरासाइट है। एक होता है एक्टोपैरासाइट, वो दूसरा होता है जो किसी बॉडी के ऊपर होते हैं, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे अभी, लेकिन एंडोपैरासाइट्स होते हैं, ये याद रखना। इनकी जो बॉडी होती है वो असीलोमेट होती है। असीलोमेट का मतलब होता है दोस्तों कि इनके बॉडी में कैविटी जो है वो प्रेजेंट नहीं है। असीलोमेट, सिलोमेट, सूडोसिलोमेट क्या होता है ऑलरेडी हमने एक्सप्लेन किया हुआ है लेक्चर नंबर 2 या 3 में, तो वो चेक कर लेना। तो असीलोमेट यानी कि ये जो एनिमल्स होते हैं ये असीलोमेट होते हैं, यानी कि इनके बॉडी में कोई भी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती, अंदर से वो क्या होते हैं, खोखले नहीं होते, कैविटी जो प्रेजेंट नहीं होती। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूं, यहाँ पे बायलेट्रिकल सिमेट्रिकल होते हैं, यानी, यानी कि अगर ये एनिमल है, समझ लो ये टेप वॉर्म है, ठीक है, ये फ्लैट वॉर्म है, इसको अगर मैं काटूंगा यहां से तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, सेम सेम हो जाएंगे। यहां से भी काटूंगा तो ऊपर नीचे भी सेम सेम हो जाएंगे, यानी सिमेट्री है, इनकी बॉडी क्या है, सिमेट्री है। वही कौन सी वाली सिमेट्री, बायलेटरल, ठीक है ना, बायलेटरल यानी कि आप उसको सीधा सीधा काट दो या फिर हॉरिजॉन्टल वर्टिकल काट दो, सेम सेम दिखेंगे दोनों जगह, लेफ्ट राइट ऊपर नीचे दोनों सेम दिखेंगे। तो ये बायलेटरल सिमेट्रिकल बॉडी है। और इनकी बॉडी एक और है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है। आपको ये भी चीज का मतलब बताया था मैंने, ट्रिप्लो ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब मैंने आपको बताया था कि इनकी बॉडी के जो लेयर्स है, स्किन के जो लेयर्स है वो तीन लेयर से बनते हैं, यानी कि इनके पास तीन लेयर्स होते हैं। और तीनों लेयर्स कौन कौन से होते हैं? सबसे टॉप वाला एक्टोडर्म, बीच वाला मीजोडर्म और अंदर वाला एंडोडर्म। तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म तीनों लेयर्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि ह्यूमन बींग्स में होता है। तो सेम इनकी भी स्किन जो होती है वो तीनों लेयर से बनी हुई रहती है। और एक और खास बात यह है कि ये जो टाइप के एनिमल होते हैं वो होते हैं हर्माफ्रोडाइट। अब इसका स्पेलिंग मैं पहले लिख लूं यहाँ पे हर्माफ्रोडाइट का, ठीक है ना, हर्मा हर्मा फ्रोडाइट। अब इसका मीनिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप जानोगे तो चौंक जाओगे। हर्माफ्रोडाइट, ये टाइप के जितने भी एनिमल्स होते हैं वो हर्माफ्रोडाइट होते हैं, यानी कि इनके अंदर मेल एंड फीमेल दोनों के ही सेक्सुअल ऑर्गन्स जो होते हैं ना, सेक्सुअल ऑर्गन्स आपको पता ही है, तो मेल का एक सेक्सुअल ऑर्गन होता है, फीमेल्स का अलग होता है, तो यानी कि दोनों अलग अलग होते हैं ना, यानी मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं, दो अलग अलग चीजें होती है। लेकिन ये ऐसे टाइप के एनिमल्स है, ये दोनों के अंदर यानी कि एक ही एनिमल के अंदर दोनों ही ऑर्गन, मेल के और फीमेल्स के दोनों ही सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं। ये इसकी खासियत है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम जिसको बोलते हैं, ये दोनों में ही प्रेजेंट होते हैं। तो है कि नहीं बहुत अलग बात, तो इसीलिए ये थोड़े एनिमल्स जो होते हैं वो थोड़े अलग होते हैं। और एग्जाम्पल आपको याद रखना है, तो एग्जाम्पल के तौर पे आपको याद रखना है ये टाइप के एनिमल के एग्जाम्पल है प्लेनारिया, ठीक है, प्लेनारिया हो गया। फिर एक और होता है लिवर फ्लूक होता है। तो ऐसे कुछ एनिमल है, इसके नाम आप याद रख लो क्योंकि एग्जाम में पूछेगा तो आप लोग एटलीस्ट दो एग्जाम्पल लिख के आ सकते हो। तो ये था दोस्तों ओवरऑल किसके बारे में, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस के बारे में। तो उम्मीद करता हूं उसका एक्सप्लेनेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स, एग्जांपल और क्या-क्या विशेषताएं हैं इसकी, सब चीज मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलते हैं आज के सेकंड टाइप के फाइलम के ऊपर, जिसका नाम है फाइलम एस्किलमिन्थिस। तो एस्किलमिन्थिस क्या होता है इसको थोड़ा सा हम लोग देखने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा ध्यान लगा के देख लेना इसको। ओके, इसको रफ कर लेता हूं अभी, क्योंकि अभी हम लोग जाएंगे फोर्थ टॉपिक के ऊपर, फोर्थ फाइलम के ऊपर। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों कि आप लोग को बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा, क्योंकि एक एक चीज का मतलब बारीकी से आपको मैं समझा रहा हूं, पूरा आपको टोटल नॉलेज हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है animal Classification, क्योंकि ये ऐसा चैप्टर है और अगर आप बायोलॉजी में इंटरेस्ट हो, यानी कि मतलब आगे जाके आपको बायोलॉजी पढ़ना है इलेवेंथ में या फिर करियर कुछ बनाना है ना, तो ये चैप्टर वाकई में आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, खासकर उनके लिए जो जूलॉजी में इंटरेस्टेड है, यानी एनिमल्स के ऊपर, प्लांट्स के ऊपर तो बॉटनी हो गया, लेकिन एनिमल्स के ऊपर जो जूलॉजी होता है, ह्यूमन बींग्स के ऊपर, ये सब चीज़ इसमें ज़्यादा जानकारी दी हुई है। तो फाइलम एस्किलमिन्थिस जो कि हमारा अगला टॉपिक है, एस्किलमिन्थिस, ठीक है। अब इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ठीक है, एस्किलमिन्थिस जो है इसका क्या विशेषता है, क्या क्या कैटेगरी है। तो फाइलम एस्किलमिन्थिस की अगर बात करें कि इनकी जो बॉडी होती है ये भी लंबे लंबे धागे जैसी होती है, यानी कि लॉन्ग थ्रेड जैसी होती है, जैसे मोटे मोटे धागे कैसे होते हैं, लंबे लंबे धागे जैसे शेप होती है इनकी, ठीक है ना, ऐसा इस प्रकार का शेप रहेगा, ठीक है ना, समझ लो ये, समझ लो ये कीड़े हैं, ऐसे ऐसे दिखते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल बताऊंगा तो आपको याद आ जाएगा, शायद आपने देखा होगा अपने लैबोरेटरी में, प्रैक्टिकल लैब में, अगर आपके स्कूल में होता होगा तो जरूर से याद आ जाएगा, तो मैं बताऊंगा, लेकिन पेशेंस रखो। तो इनका जो बॉडी होता है लंबे लंबे थ्रेड जैसा होता है और साथ में सिलेंड्रिकल शेप होता है, यानी कि थोड़ा सा सिलेंडर कैसा शेप होता है अपना, ठीक है ना। यानी कि अगर इसका मैं थ्री डी व्यू दिखाने की कोशिश करूं तो इस हिसाब से इसका शेप होता है, ठीक है ना, ये सिलेंडर हो गया तो सिलेंड्रिकल शेप होता है। लेकिन ये जितना मोटा आपको दिख रहा है डायग्राम में उतना नहीं होता है, इतने छोटे होते हैं कि कभी कभी ऐसा होता है कि वो हम लोग को आंखों से भी ठीक से दिखाई ना दे, मतलब दिखते हैं ऐसी नहीं है, बहुत छोटे होते हैं, लेकिन इतने इतने छोटे छोटे होते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग फाइलम एस्केलमिन्थीस। और कुछ बड़े भी होते हैं, एक उंगली के बराबर भी हो सकते हैं कुछ, ठीक है ना। एग्जाम्पल एस्कैरिस होता है, मैं अभी से आपको बता देता हूँ एस्कैरिस, ठीक है ना, एग्जाम्पल होता है ये। शायद आप जब प्रैक्टिकल्स परफॉर्म करोगे लैबोरेटरी के अंदर, जब आपके स्कूल्स खुल जाएंगे मे बी, तो आपको शायद दिखाएंगे कांच के बॉटल में आपको प्रिजर्व करके रखा जाएगा एस्कैरिस को, ठीक है ना। तो इसमें भी एक खास बात है मैं बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे पहले समझ लो। और ये जो टाइप के एनिमल होते हैं ना, फाइलम एस्केलमिन्थिस के अंदर ये जो एनिमल होते हैं, इसको एक और नाम से जाना जाता है राउंड वॉर्म्स। जैसे कि इसके पहले हमने प्लेटी हेलमिन्थिस देखा तो वो क्या थे, फ्लैट वर्म्स थे, चपटे वाले वर्म्स थे ना, और इसीलिए ये जो टाइप के एनिमल्स है इसको राउंड वर्म्स कहते हैं। क्यों राउंड वर्म है? क्योंकि इनका शेप क्या है, सिलेंड्रिकल है, तो थोड़े से राउंड जैसा इनका शेप होता है, तो इसके लिए राउंड वर्म्स इसको कहते हैं। और साथ ही में ये भी एक फ्री लिविंग एनिमल हो सकता है, यानी अकेले भी रह सकते हैं, फ्री लिविंग एनिमल भी हो सकते हैं। और साथ में एक और इसकी विशेषता है कि ये एंडोपैरासाइट भी हो सकता है, यानी किसी भी और शरीर के अंदर, किसी एनिमल्स के ह्यूमन बॉडी के अंदर भी वो रह सकते हैं और उसका खाना जो है कंज्यूम करते हैं और उसके अंदर ही पड़े रहते हैं, ठीक है ना। इसीलिए हमें बोला जाता है कि साल में, क्योंकि हम लोग बहुत सारी चीजें खाते हैं, खाना खाते हैं, जंक फूड खाते हैं, बहुत सारी चीज खाते हैं, तो अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं ये सब टाइप के जो एनिमल्स होते हैं, छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो क्रिएट हो जाते हैं, आ जाते हैं, ग्रो होने लगते हैं और रिप्रोडक्शन भी करते हैं उसी में। तो हम लोग को एटलीस्ट साल में एक बार जो होती है कीड़े मारने की जो दवाई होती है, जैसे कि कुछ प्रोबायोटिक ड्रिंक्स होता है, उसको पीना चाहिए ताकि हमारा जो सिस्टम है, इंटेस्टाइन जो है वो भी क्लियर रहेगा। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और साथ ही में कुछ ऐसे भी जो होते हैं वो एक्वेटिक या फिर टेरेस्ट्रियल होते हैं, यानी पानी वगैरह में भी कभी आपको ये एनिमल्स देखने मिल जाएंगे, एक्वेटिक भी होते हैं, पानी में, टेरेस्ट्रियल जमीन के ऊपर भी आपको देखने मिल जाएंगे। और साथ ही में इनका जो बॉडी होता है अगेन ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी कि इसमें भी कितने हैं, कितने हैं, तीन लेयर रहेंगे। ट्रिप्लोब्लास्टिक की जब भी जिक्र होगी, यानी कि इनकी जो बॉडी का स्किन होगा वो कितने लेयर से बना हुआ है, तीन लेयर का बना हुआ है। और कौन से कौन से तीन लेयर होते हैं, सबसे ऊपर वाला एक्टोडर्म होता है, बीच वाला मीजोडर्म होता है और तीसरा वाला एंडोडर्म होता है। तो ये तीन लेयर उसके अंदर प्रेजेंट रहेंगे, जो कि ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है लेक्चर नंबर टू या थ्री में कि कौन कौन से टाइप के लेयर्स होते हैं। सब पहले देख लेना जाके, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने, तो आप देख सकते हो जाके पहले के लेक्चर्स में। और इनकी जो बॉडी होती है नॉन सेगमेंटेड होती है। नॉन सेगमेंट मतलब इनकी बॉडी के ऊपर ऐसे सेगमेंट्स नहीं होते हैं, जैसे आपको कीड़े मकोड़े में देखने मिलते हैं ना सेगमेंट्स, वैसे सेगमेंट नहीं होते। मतलब इन शॉर्ट आप क्या बोल सकते हो, नॉन सेगमेंटेड बॉडी रहती है, नॉन सेगमेंटेड, ये भी आपको याद रखना है, नॉन सेगमेंटेड बॉडी होती है। और साथ ही में ये जो एनिमल्स होते हैं यूनिसेक्सुअल होते हैं, मतलब जो हमने प्लेटी हेलमिन्थिस की बात की थी ना, वो बाइसेक्सुअल थे, हर्माफ्रोडाइट थे, एक ही के अंदर दोनों सेक्स ऑर्गन थे। यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये अकेले रहते हैं, यानी कि मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होंगे, मेल अलग फीमेल अलग, तो ये यूनिसेक्सुअल होता है। खासकर जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैंने बताया एस्केरिस, एस्केरिस इसका एग्जांपल है, लेकिन एस्केरिस एक एग्जांपल इसका ये भी है कि इसमें क्या होता है मालूम है, यूजुअली आपने देखा होगा कि समझ लो यहाँ पे मैं डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूँ, तो समझ लो ये आपका क्या है, एक एस्केरिस है और ये आपका एक दूसरा एस्केरिस है, ठीक है ना, ये आपका एक दूसरा एस्केरिस है समझ लो। तो इसमें आपको देखने मिल रहा है कि ये दो एस्केरिस है, लेकिन आपको एक ताज्जुब वाली बात बताता हूँ कि हमेशा हमने देखा है कि मेल जो होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, फीमेल छोटे होते हैं। अरे हमारे ह्यूमन बींग में भी ऐसा ही होता है, मेल बड़े लंबे चौड़े होते हैं, फीमेल्स थोड़ी हाइट कम होती है, लेकिन इसमें उल्टा होता है। एस्केरिस में ना, ये एस्केरिस का एग्जाम्पल है, तो एस्केरिस में मेल छोटे होते हैं और फीमेल जो है वो बड़े होते हैं, थोड़े से लंबे होते हैं। तो आपको ना एक एक्सपेरिमेंट था, क्योंकि जब मैं छोटा था ये चीज़ हमें इलेवंथ में पढ़ाई जा रही थी, आप लोगों को तो चलो टेंथ में पढ़ने मिल रहा है, आप बहुत ही लगता लगता है बहुत ज़्यादा फास्ट हो गए हो, लेकिन हम जब पढ़े थे लगभग सात आठ साल पहले, तो हमें हम लोग को ये इलेवेंथ में पढ़ने मिला था। तो उसमें क्या हुआ था कि हमें ना कांच की बोतल में ऐसे दो एस्केरिस दिखाए गए थे और आपको बोला जाता था आइडेंटिफाई करके दिखाओ कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है। तो कैसे आइडेंटिफाई करोगे, तो एक सबसे सीक्रेट ट्रिक बताता हूं कि दो एस्केरिस अगर आपको दिखेंगे तो उसमें से जो छोटा रहेगा और थोड़ा सा मोटा रहेगा तो समझ जाना वो फीमेल है, सॉरी मेल है, ठीक है ना। छोटा और मोटा इसमें उल्टा है, हमेशा हम लोग क्या बोलते हैं छोटा वाला फीमेल बोलते हैं ना, लेकिन इसमें उल्टा बोलना है कि जो छोटा रहेगा और मोटा रहेगा वो मेल रहेगा, जो लंबा रहेगा पतला रहेगा वो फीमेल रहेगा। ऐसा आपको याद रखना है खासकर एस्केरिस में। लेकिन ये जो एस्केरिस होता है इसका एक और नाम है, अभी आप बोलोगे सर एस्केरिस क्या होता है ना, तो एस्केरिस को ही इंटेस्टाइनल वॉर्म्स बोलते हैं। ये हमारे इंटेस्टाइन में या फिर किसी अदर एनिमल्स के इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इंटेस्टाइनल वॉर्म्स कहा जाता है। ऐसे बहुत सारे और एनिमल है, फिलेरियल वॉर्म है, लोआ लोआ है जिसको आई वॉर्म्स बोलते हैं, आई आई आंखों के अंदर होते हैं, लोआ लोआ, ठीक है, नाम उसका देखो बहुत खतरनाक है, लोआ लोआ <laughs> देखो खतरनाक नाम है ना, लोआ लोआ। तो ये आई वॉर्म है, आई वॉर्म, ठीक है, तो अंदर आंख के अंदर रहते हैं। तो ये सब टाइप के कुछ एनिमल्स है। तो ये सभी चीज थे characteristics and example of the phylum Aschelminthes. Clear है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही अच्छे से अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बस यही था हमारा सेकंड फाइलम, ठीक है। अब चलते हैं आज के आखिरी टॉपिक की तरफ। तीसरा टॉपिक जो है हमारा, जिसका नाम है दोस्तों फाइलम एनालिडा। तो ये फाइलम एनालिडा जो है ये एग्जैक्टली क्या है, इसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या क्या एग्जांपल आ जाते हैं, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे। तो आखिरी टॉपिक है आज का, फटाफट ध्यान से देख लो और आज का लेक्चर फिर हम लोग समाप्त करेंगे, स्टॉप करेंगे, ठीक है। अच्छे से समझ लेना इसको क्या है, ठीक है। तो क्या नाम है इसका, फाइलम एनालिडा, जो कि हमारा पांचवा फाइलम होने वाला है, ठीक है। बहुत ही आराम आराम से जा रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हमारा पोर्शन 100% से जस्ट 1% कम कंप्लीट है, यानी कि पूरा का पूरा lecture vidoes सब चीज प्रेजेंट है, इसीलिए हम लोग बहुत आराम से जा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, ठीक है ना। हर चीज पहले से कंप्लीट करके रखा है, पूरा का पूरा मैथ्स साइंस, ठीक है, बचे कुचे बस चीजें हम लोग बता रहे हैं आपको। तो ये फिफ्थ फाइलम आज पढ़ेंगे जिसका नाम है फाइलम एनेलिडा। तो ये एग्जैक्टली क्या होता है इसको भी पढ़ लेते हैं हम लोग, फाइलम एनेलिडा। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे फाइलम एनेलिडा, ठीक है। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो फाइलम है वो एग्जैक्टली क्या होता है। तो फाइलम एनालिडा की एक खास बात यह है कि जो उनकी बॉडी जो होती है वो थोड़ी लंबी होती है, यानी लॉन्ग होती है। एक और चीज होता है कि उनकी बॉडी सिलेंड्रिकल होती है, ठीक है ना, लॉन्ग होती है, सिलेंड्रिकल होती है, यानी कि अगर मैं डायग्राम बनाने की कोशिश करूं तो इसकी बॉडी लगभग आपको इस प्रकार देखने मिलेगी। और आपको इस प्रकार देख के थोड़ा सा याद आ रहा होगा कि ऐसे टाइप के एक एनिमल होते हैं जो कि हमेशा हम देखते हैं, जिसका नाम है दोस्तों अर्थवर्म, ठीक है, अर्थवर्म, केचुआ बोलते हैं हम लोग, केचुआ हिंदी में केचुआ बोलते हैं। अर्थवर्म तो पता ही है ना, earthworm is known as the friends of farmer. मिट्टी में बारिश के टाइम आपने देखा होगा ब्राउन कलर के छोटे छोटे सांप जैसे दिखने वाले होते हैं, पतले पतले, उसको अर्थवर्म बोलते हैं, ठीक है, केचुआ बोलते हैं, याद रखना, ठीक है। आपने देखा भी होगा बहुत सारे लोग ने। तो केचुआ इसी कैटेगरी का एग्जाम्पल है, यानी फाइलम एनालिडा का एग्जाम्पल है अर्थवर्म, याद आएगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये जैसे मैंने बोला कि इनकी जो बॉडी होती है लॉन्ग होती है, सिलेंड्रिकल होती है, और साथ ही में एक और चीज है कि इनकी बॉडी में ना सेगमेंट्स होते हैं। आपने देखा होगा कभी अर्थवर्म को करीब से देखना, उनकी बॉडी में ऐसे बहुत सारे लाइन लाइंस होते हैं, और वो लाइंस इतनी बारीक होती है, इतनी पतली होती है कि आपको बाइनाकुलर या फिर आप बोलते हैं ना मैग्नीफाइंग ग्लास जो होता है उससे देखोगे तो दिखाई देगा, लेकिन इनकी बॉडी में सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं, इनकी बॉडी जो होती है वो सेगमेंटेड बॉडी रहती है। क्या बोलते हैं हम लोग, सेगमेंटेड बॉडी। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, इनकी बॉडी सेगमेंट्स के साथ होती है। और बहुत सारे ऐसे एनिमल्स जो होते हैं इसमें, यानी कि जो है जैसे कि अर्थवर्म के एग्जाम्पल मैंने बताया कि इसमें बहुत सारे ऐसे एनिमल होते हैं जो फ्री लिविंग होते हैं, यानी अकेले रहना पसंद करते हैं, आपको कहीं पे भी ये देखने मिल जाएंगे, फ्री लिविंग्स होते हैं। साथ में कुछ ऐसे भी होते हैं जो एक्टोपैरासाइट्स होते हैं।
आपने एंडोपैरासाइट पढ़ा, जैसे मैंने वो प्लेटी हेलमिन्थिस का और एस्केलमिन्थिस का एग्जांपल बताया था, वो अंदर रहते थे, किसी भी जानवर के अंदर रहते थे और उसको खाना खाते थे, यानी एंडोपैरासाइट्स थे। लेकिन ये टाइप के जो एनिमल्स होते हैं ना एनालिडा के अंदर जो आ जाते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर लीच, ठीक है, मैं बताऊंगा लीच क्या होता है, ठीक है, लीच होता है। तो ये क्या होता है, एक्टोपैरासाइट होता है। एक्टोपैरासाइट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये किसी भी जानवर के ऊपर, किसी भी जानवर के चमड़ी के ऊपर चिपके हुए रहते हैं और उसी का खाना खाते हैं, खून चूसते रहते हैं। जैसे एग्जांपल बताओ, लीच, लीच को हम लोग हिंदी में बोलते हैं जोंक, आपको पता होगा जोंक बोलते हैं, जोंक, ठीक है ना, नॉट जैट, इंग्लिश वाला जोंक नहीं, जोक मारते हैं वो वाला जोक नहीं, ये जोंक है। तो जोंक इज नथिंग बट आपने देखा होगा ऐसे छोटे छोटे ना कीड़े होते हैं, ऐसे ऐसे शेप में कीड़े होते हैं, देखा होगा, वो ना चिपक जाते हैं। आप एक मूवी में भी देखे होंगे, वो जंगल में से जाते हैं, मुझे याद नहीं यार, एनाकोंडा शायद, एनाकोंडा का कौन सा तो एक मूवी था, मुझे याद है, वो एक काला कलर का इंसान रहता है उसमें, उसके पीठ के ऊपर बहुत सारे जोक जो है चिपक जाते हैं, आपने देखा होगा बॉडी के ऊपर वो चिपक के रहते हैं, काले कलर के रहते हैं, ब्राउन कलर के चिपक के रहते हैं, इतने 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 रहते हैं, एंड वो चिपक जाते हैं, चिपक के अंदर क्या करते हैं, खून चूसते रहते हैं। और आप उसको खींच के जब निकालोगे ना आपकी चमड़ी के ऊपर से, तो वो निकलेंगे भी नहीं, पूरा चिपके हुए रहते हैं। और उसको निकालने के लिए आपको पता है लाइटर लेके आग जला के उसको थोड़ा जलाना पड़ता है, फिर खींच के निकालना पड़ता है, या फिर उसके ऊपर नमक डाल दो तो निकलते हैं। यानी ऐसे टाइप के भी एनिमल्स होते हैं दोस्तों। और ये सभी टाइप के एनिमल्स जो होते हैं उसको हम लोग एनालिडा के कैटेगरी में रखते हैं, जिसमें आपका अर्थवर्म आ गया, लीच आ गया, नीरीज आ गया, ऐसे बहुत सारे एनिमल्स आपको देखने मिल जाएंगे, ठीक है। आपने देखा होगा ना गाय भैंस के ऊपर, काउ बफेलो के ऊपर देखे चिपके हुए रहते हैं, खासकर जो गाय भैंस थोड़ी गंदी रहती है, मिट्टी मिट्टी पूरा रहती है, ठीक है ना, ऐसा कीचड़ में लोटपोट रहती है, तो आपने देखा होगा कि उसके बॉडी के ऊपर भी वो चिपके हुए रहते हैं, खून चूसते रहते हैं, तो उसी को लीच बोलते हैं, ठीक है, जोंक हिंदी में बोला जाता है। तो मतलब क्या है, वो एक्टोपैरासाइट है, ऊपर ही रहते हैं और खून चूसते हैं। फिर और अगर मैं इसकी बात करूं कि कुछ ऐसे भी होते हैं जो एक्वेटिक भी होते हैं, यानी पानी में भी आपको देखने मिलते हैं, कुछ आपको ऐसे होंगे जो टेरेस्ट्रियल होते हैं, यानी जमीन के ऊपर भी आपको देखने मिल जाएंगे। तो ऐसे अलग अलग इनका रहना है, यानी कि अलग अलग कैटेगरीज में अलग अलग तरीके से ये रहते हैं। और इनकी जो बॉडी है, फिर से मैं बात करूं यहाँ पे, तो एक और वापस चीज आ गया यहाँ पे, इनकी बॉडी क्या होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, यानी कि इनके बॉडी के अंदर भी तीन लेयर प्रेजेंट है। कौन कौन से तीन लेयर होते हैं, एक होता है सबसे ऊपर वाला जिसको हम लोग बोलते हैं एक्टोडर्म, फिर उसके अंदर बीच वाला लेयर होता है जिसको बोलते हैं मीजोडर्म, फिर उसके अंदर एक और तीसरा लेयर होता है जो सबसे अंदर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एंडोडर्म। ये तीनों लेयर के जो स्किन है, स्किन के जो लेयर्स है वो प्रेजेंट होते हैं, इसी के लिए इसको ट्रिप्लोब्लास्टिक कहा जाता है। तो समझ में आ गया, तो ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल है, साथ में बायलेटरली सिमेट्रिकल है, यानी कि अगर मैं इसको यहां से काट दूं बीच में से तो दोनों लेफ्ट और राइट के हिस्से जो सेम होंगे, यानी कि ये भी क्या है, सिमेट्रिकल है, ये भी क्या है, सिमेट्रिकल है। इनकी जो बॉडी है बायलेटरली, बायलेटरली जो है वो सिमेट्रिकल है, यानी बीच से काट दो, आधे से काट दो, सेम सेम दिखता है, ठीक है। और साथ ही में इनके जो बॉडी है, इनके पास क्या होता है, कभी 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 क्या मतलब मेनली होता है ये सीटे हो सकता है, इनके बॉडी में सकर्स हो सकते हैं, या फिर पैरापोडिया नाम का एक ऑर्गन होता है, ठीक है। मेरा मार्कर थोड़ा सा फीका पड़ रहा है, लेकिन मैं मार्कर चेंज करूंगा, उम्मीद करता हूं कि आपको दिख तो रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा हल्का हो गया, इसका इंक एक्चुअली खत्म होने आया अभी, लेकिन हम मार्कर चेंज करके ब्लू ले लेते हैं। तो यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ ये सीटे, तो सीटे क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे लीच वगैरह की मैं बात कर रहा हूँ ना, उनके बॉडी पे सकर्स वगैरह भी प्रेजेंट होता है, यानी कि ना इनके टॉप मोस्ट माउथ के ऊपर जिससे वो खून चूसते हैं ना, जैसे मैंने बोला वो खून चिपके हुए रहते हैं और खून चूसते रहते हैं, तो सकर्स रहते हैं, सक करते रहते हैं, खून को सक करते हैं, चूसते हैं, तब जाके खून आता है। पैरापोडिया होता है, बहुत सारे ऐसे नीरीज वगैरह एग्जाम्पल के तौर पर एनिमल है।
इनके बॉडी में क्या होता है, नीरीज प्रेजेंट होता है, मतलब छोटे छोटे, मतलब अभी मैं समझ लो ये नीरीज है, समझ लो ये ये क्या है, नीरीज जैसा है एनिमल है, ऐसा ही कुछ तो एनिमल रहता है वो, और उसके बॉडी पे ना ऐसे छोटे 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 हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, मतलब हेयर लाइक भी नहीं होते हैं, बोलते हैं ना ऑर्गन जैसे, मतलब छोटे छोटे ऑर्गन्स होते हैं जिसके हेल्प से वो लोकोमोशन करते हैं, यानी एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, उनको चलने के लिए कुछ ऐसे ऑर्गन्स की जरूरत पड़ती है जिसको हम लोग पैरापोडिया बोलते हैं। तो पैरापोडिया सकर्स या फिर सीटे जिसके हेल्प से वो लोकोमोशन करते हैं और अपना खाना उसी से खाते हैं। और उनकी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे क्यूटिकल्स होते हैं। क्यूटिकल्स मतलब क्या होते हैं, छोटे छोटे रेशे जैसे होते हैं जो हमें वो दिखाई देते नहीं है, बहुत छोटे रेशे होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। और ये क्या होते हैं, दो टाइप में हो सकते हैं, या तो वो हर्माफ्रोडाइट भी हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था हर्माफ्रोडाइट, यानी कि ये बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं। हर्माफ्रोडाइट मतलब मेल और फीमेल एक ही के अंदर प्रेजेंट होना, तो ये हर्माफ्रोडाइट बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं, या तो वो डायरेक्टली यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं, यानी मेल और फीमेल अलग अलग भी हो सकते हैं। क्लियर है? और एग्जांपल तो मैंने आपको बता दिया, अर्थवर्म हो गया, लीच हो गया, फिर एक नीरीज करके भी होता है, नीरिस हो गया, लीच हो गया, अर्थवर्म हो गया, तो ये सब उसके एग्जांपल्स है, ये आपको याद रखना है, एटलीस्ट दो एग्जांपल भी याद रहेगा तो आपको ये चीज समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने तीन फाइलम आपको एक्सप्लेन किया, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थिस, फाइलम एस्केलमिन्थिस और फाइलम एनालिडा। तो ये क्या था टोटल, मैंने उसका कैरेक्टरिस्टिक्स पूरा एग्जाम्पल के साथ हर चीज मैंने एक्सप्लेन किया है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा और कोई भी परेशानी और डाउट उसमें नहीं रहा होगा। लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी खत्म मतलब हमारा चैप्टर अभी बहुत लंबा है। तो मैं आपको बता दूं आने वाले लेक्चर में, लेक्चर नंबर सिक्स जो मैं लेकर आऊंगा, छठा लेक्चर लेकर आऊंगा, उसमें आपको आगे के और जो फाइलम्स है हमारे, जैसे कि फाइलम आर्थ्रोपोडा हो गया, इंसेक्ट वाले, फाइलम मोलस्का हो गया, फाइलम एकाइनोडर्माटा हो गया, ये सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे, काफी मजेदार होगा। तो बस बने रहना हमारे साथ, जल्द लेकर आऊंगा आपके लिए अगला लेक्चर। तो आपको बस मुझे बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये लेक्चर वीडियो आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से कॉमेंट करके बताना। और साथ ही में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, हमारी मेहनत पसंद आई है, तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कर देना, जितना हो सके उतना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर कर देना दोस्तों। एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.